Ugc net दिसंबर 2023 का एडमिट कार्ड तो आ गया है, लेकिन साथ में आपको लेके जाना है self declaration form, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बिना EXAM में होगी नो एंट्री, तो वीडियो को स्किप मत करिए। NET EXAM सेंटर में जाने से पहले अगर आपने Study Bharat गेस पेपर नहीं पढ़े तो अभी जल्दी से पढ़ लीजिए। इसके जरिए आपका होगा फाइनल रिवीजन और सिलेक्शन होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि इसके अंदर आपको पेपर वन पेपर टू के दस दस गेस पेपर मिलेंगे, जिसके जो आंसर है एक्सप्लेनेशन के साथ है। पेपर वन की कॉस्ट है ओनली हंड्रेड पीस, पेपर टू की कॉस्ट है ओनली हंड्रेड पीस। पूरा पीडीएफ आपके WhatsApp पे आ जाएगा। दिए गए नंबर पर आपको हमें WhatsApp करना है, गेस पेपर लिख के आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ पे आपको self declaration form यानी कि अंडरटेकिंग फॉर्म आपको कैसे भरना है, देखिए आपको मैं ये भी चीज़ बताऊंगा, और साथ में जिनके पास Aadhaar कार्ड नहीं है उनको कौन सा फॉर्म भरना है वो भी आपको मैं बताऊंगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बिना EXAM में आपकी एंट्री नहीं होगी। देखिए self declaration form में आपको क्या भरना है, आपको अपना नाम भरना है यहाँ पे, फिर अपना यहाँ पे आपको एड्रेस भरना है, ठीक है। तो जो जो गाइडलाइंस है यहाँ पे दी हुई इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में, बुलेटिन में तो वो आपको यहाँ पे दे दी गई है। तो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो है वो भी यहाँ पे दी है। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, तो वो सारी चीज़ें सेम है। self declaration में आपको अपना नाम भरना है, साथ में अपना एड्रेस भरना है। और देखिए यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो चिपकाना है यहाँ पे, ठीक है। एक कलर फ़ोटो होना चाहिए, वो यहाँ पे आपको चिपकाना है EXAM सेंटर में जाने से पहले। और साथ में आपको यहाँ पे अपना लेफ़्ट थंब इम्प्रेशन यानी कि अंगूठा लगाना है बाएं हाथ का, ठीक है। लेफ़्ट अंगूठा यहाँ पे आपको लगाना है, लेफ़्ट थंब यहाँ पे आपको लगाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको सिग्नेचर करने हैं, लेकिन अभी नहीं करने सिग्नेचर, कब करने हैं, जब इनविजिलेटर यानी कि जो आपकी क्लास में टीचर होते हैं ना, जब आप EXAM देते हैं तब, ठीक है, जिनकी ड्यूटी होती है। To be sign on the day of examination in presence of invigile-, invigilator only. Photo पहले चिपकानी है, थंब इंप्रेशन पहले देना है, लेकिन साइन अभी नहीं करने, साइन तब करने हैं जब आपको EXAM सेंटर में जाना है। तो जिनके पास देखिए Aadhaar कार्ड नहीं है तो उनके लिए डिक्लेरेशन फॉर्म कौन सा है, यहाँ पे लिखा है ना ऊपर, declaration form from non Aadhaar candidate. अब देखिए आप जिनके पास Aadhaar कार्ड है, जिन्होंने ऊपर वाला self declaration form भरा है तो उनको ये फिल नहीं करना, बट जिनके पास Aadhaar कार्ड नहीं है, जिन्होंने नहीं लगाया था EXAM के टाइम, तो उनको ही ये फिल करना है, ठीक है। आपको दोनों फिल नहीं करने हैं, आपको ऊपर वाला फिल कर, फिल करना है। जिनके पास Aadhaar कार्ड नहीं है, जो नॉन Aadhaar वाले कैंडिडेट है, तो उनको ये फॉर्म फिल करना है। तो देखिए यहाँ पे एक जो एप्लीकेशन टाइप है ये, जो to the director national test, testing agency Okhla Delhi, ठीक है, इनकी लिखी गई है। डिक्लेरेशन रिगार्डिंग है Ugc NET दिसंबर 2023 के। सो यहाँ पर देखिए आपको अपना नाम लिखना है, फादर नेम लिखना है, मदर नेम यहाँ पे लिखना है, और आप डिक्लेयर करते हैं कि जो my candidate for examination is genuine, यानी कि आपको लिखना है कि जो आप कैंडिडेट है एग्ज़ाम के लिए जेन्युइन है, जो आपने डिटेल फिल करी है ऑनलाइन वो सारी सही है, आपकी नॉलेज में है, ठीक है। तो जो आपने इमेज की थी, अपलोड की थी एप्लीकेशन फॉर्म में, वो मैच नहीं हो रही फेस टू फेस, इसलिए आपको वो रीज़न क्या बताने हैं। जैसे आपने मान लीजिए कि एग्ज़ाम फिल करते, फॉर्म फिल करते टाइम में जो इमेज आपने डाली थी ना, वो थोड़ी सी ब्लर थी, वो साफ़ नहीं दिख रही थी, होता था ना ऐसे, तो यहाँ पे आपको ये टिक कर देने हैं। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे <clears throat> अपना एप्लीकेशन नंबर, अपना एप्लीकेशन आईडी डालना है, रोल नंबर डालना है, अपना कैंडिडेट का नेम डालना है, और <clears throat> अब ठीक है, यहाँ पर हो गया। यहाँ पे गवर्नमेंट आईडी कोई टाइप डालनी है, गवर्नमेंट आईडी नंबर डालना है, जैसे आपका ड्राइविंग लाइसेंस नंबर, वोटर आईडी वगैरह हो गया। डेट डालनी है और साथ में शिफ्ट नंबर डालना है कि आपका जो एग्ज़ाम है कौन सी शिफ्ट में है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको नीचे कुछ नहीं करना, ठीक है, ये सब कुछ जो एंटी ऑफिशियल है वही करेंगे जो आपके एग्ज़ाम सेंटर में होंगे। आपको बस यहाँ तक अपने सिग्नेचर करके ये फॉर्म को दे देना है। तो आपको ये दोनों फॉर्म नहीं भरने, जिनके पास आधार कार्ड नहीं है तो उनको ही ये फॉर्म भरना है, बाकी सबको ऊपर वाला सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना है, ठीक है। तो अगर आपको कोई बात समझ नहीं है तो आप वीडियो फिर से देख सकते हैं, ठीक है, तो आप चेक कर सकते हैं। आपको दोनों तरह की चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो जो इसके इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।